तो यहाँ पर जैसे ही मैंने अपना PC open के यहाँ पर आप देख सकते हैं चारो कोने पर यहाँ पर आपको देखने के मिल रहा होगा Safe Mode तो यहाँ पर हमारे PC में Safe Mode on हो चुका था अगर दोस्तों आपके यहाँ पर लेप्टॉप में या फिर PC में automatic Safe Mode on हो जाता है इससे आपका Window का Run Mode open हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर आपके सामने टाइप करना है इस वाले option में यहाँ पर आप देख सकते हैं इस वाले option में आपको type करना है ms.coanfig यानि की ms.config type करना है जैसे आप यहाँ पर ms.config type करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको ok पर click करना है या फिर आप keyboard से enter दबा सकते हैं उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस्तिरिके का interface open हो जाएगा अब यहाँ पर आपको simply boot वाले option पर जाना है जैसे आप boot वाले option पर जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं यह safe mode पर enable है तो इस पर आपको click करके इसे untick कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको ok पर click करना है यहाँ पर आपको apply करने के बाद फिर से आपको ok पर click कर देना है जैसी आप ok पर click करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने exit without restart का option आएगा एक option आजाएगा यहाँ पर आपके सामने restart का तो यहाँ पर आप restart भी कर सकते हैं करूंगा तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं हमारे स्क्रिण पर तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि हमारागira सेमोड यहाँ पर चारो क doubledhe पसंद आई होगी और आप भी सीच गए होगे कि लेप्ट आप या फिर computer में window 10 में save mode को कैसे हटाया जाता है हानि कि save mode को कैसे remove किया जाता है